स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अभिलाषा प्रकाश ने बताया कि गर्भवती हर महिला के जीवन का सबसे सुखद एहसास होता है। इसलिए जब भी कोई स्त्री अपने मां बनने की खबर सुनती है तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता, क्योंकि आने वाला शिशु उनके जीवन का सबसे अहम हिस्सा होता है। इसलिए वे अपनी और अपने गर्भ में पल रहे शिशु की पूर्ण देखभाल करती हैं। खाने पीने के साथ साथ वो अपने रहन सहन में भी कई बदलाव करती हैं ताकि उनका शिशु अच्छी तरह पूर्ण विकास कर पाए।
आजकल हम लोगों के जो पेशेंट दिखाने आते हैं एंटीनेटल एंटीनेटल मतलब गर्भवती महिलाएँ, वो स्पेशली रिक्वेस्ट करती हैं कि खाने के लिए कुछ हम ताकत की चीज़ें लिख दें, इंजेक्शन लिख दें या बोतल लिख दें, सिरप लिख दें, पाउडर लिख दें। हम लोग ये लिखते हैं मेडिकेटेड तो ठीक है चीज़ है, लेकिन अगर आप बाज़ार की चीज़ें खाओगे, पिज़्ज़ा है, बर्गर है, मैगी है, इन सब में कुछ ना कुछ केमिकल होता है। आपको मालूम है कि जो मैगी होती है उसमें हाशिमोटो नाम का एक सॉल्ट पड़ता था, जिससे काफ़ी कंजेनाइटल एनॉमलीज बच्चे में आनी शुरू हो गई थी। इवन देन मदर को भी बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगी थी। आजकल की मदर को ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, ये दोनों बहुत कॉमन है। तीसरा थायराइड। उसका कारण है हम बाज़ार की चीज़ें बहुत ज़्यादा खाने लगे हैं और जो न्यू जनरेशन है उसका तो फास्ट फूड इज़ द सबसे पहली चॉइस है।
स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अभिलाषा प्रकाश ने बताया कि गर्भावस्था हर महिला के जीवन का बहुत अहम भाग होता है, क्योंकि इस समय उनके गर्भ में एक नन्ही जान पल रही होती है और उस नन्ही जान के विकास के लिए सही और स्वस्थ आहार की आवश्यकता होती है। गर्भावस्था के दौरान महिला को अतिरिक्त पोषक तत्वों, खनिज और विटामिन आदि की जरूरत होती है जो खाने द्वारा ली जाती है।
लेकिन इन सब चीज़ों को खाने से फास्ट फूड हमेशा बहुत नुकसान करते हैं। आप देखिए, आप घर में सुबह का खाना बनाएं, शाम तक नहीं खा सकते क्योंकि वो ख़राब हो जाता है। हम उसमें कोई भी केमिकल प्रिजर्वेटिव नहीं डालते, लेकिन बाज़ार की जितनी चीज़ें हैं उनमें सब में प्रिजर्वेटिव पड़ता है और वो एक एक दो दो महीने पुरानी चीज़ें हम लोगों के पास तक आती हैं, हम उनको बस टेस्ट के साथ खिलाते हैं। और आप इवन देन आप टीवी पर देखिएगा, वो पिज़्ज़ा, बर्गर और कुरकुरे वुरकुरों को ऐसे दिखाते हैं जैसे इससे अच्छी ज़्यादा कोई चीज़ है नहीं, लेकिन उन सब में प्रिजर्वेटिव हैं। प्लस वो सटाइटरी इफेक्ट जो डालता है, मतलब पेट भरने वाली चीज़ें डालता है बिना न्यूट्रिशन के। हमारे खाने में दो भाग प्रोटीन, एक भाग शुगर और एक भाग फैट होना चाहिए।
डॉक्टर की माने तो दूसरे और तीसरे तिमाही के दौरान एक गर्भवती महिला को प्रतिदिन 350 से 500 अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता है, जिसकी कमी का प्रभाव सीधे आपके बच्चे के विकास पर पड़ता है। इसलिए इस समय खान पान में जरा भी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए, परंतु बहुत सी महिलाओं के इनके बारे में पता नहीं होता, जिसके कारण उनके और उनके शिशु के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ने लगता है। इसलिए उन्होंने हेल्थी प्रेगनेंसी डाइट के बारे में बताया, जिसकी मदद से आप जान पाएंगे कि गर्भावस्था के दौरान आपको किन चीजों का सेवन करना है और किन चीजों का नहीं। Laxmi Raj Singh, C news, Agra.